हेलो गाइस, तो आप सबका फिर से स्वागत है At mix में। आज की इस लेटेस्ट वीडियो में मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं दो popular dog breed Doberman versus golden retriever. इस वीडियो में मैं आपको बहुत कुछ बताने वाला हूँ कि किन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है, कौन सा डॉग ब्रीड बेस्ट रहेगा, कौन सा बेस्ट गार्ड डॉग है, कौन फर्स्ट टाइम ओनर के लिए, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुछ थिंग्स होती है जो क्लियर करने ज़रूरी है, जैसे कि अगर आप इन दोनों डॉग ब्रीड को सिलेक्ट कर रहे हो तो आपको किस टाइप में देखना है इन डॉग ब्रीड को, कि किस टाइप में मैं सिलेक्ट करूँ कि इसमें से ये बेटर रहेगा या फिर ये बेटर रहेगा। सबसे पहले सिलेक्ट कर लीजिए कि आपको डॉग ब्रीड किस टाइप में चाहिए, कि अगर आपके घर में बेबीज़ हो या फिर आपको ऐसा डॉग ब्रीड चाहिए जो काफ़ी फ्रेंडली और अच्छे से रह सके घर में, तो आप इनमें से Golden retriever के साथ जा सकते हैं, क्योंकि ये डॉग ब्रीड काफ़ी फ्रेंडली होते हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट भी होते हैं और साथ साथ काफ़ी लॉयल भी होते हैं। इसमें कोई डाउट नहीं कि दोनों ही डॉग ब्रीड फैमिलीज़ के साथ अच्छे से रह सकते हैं, लेकिन अगर बेस्ट कहूँ मैं या फिर बेस्टेस्ट कहूँ तो आपको Golden retriever रहेगा। और अगर आपको ऐसा डॉग ब्रीड चाहिए जो आपके घर की गार्ड कर सके, एज अ वॉच डॉग चाहिए, तो इस मामले में आप डॉबरमैन के साथ जा सकते हैं। ये डॉग ब्रीड काफ़ी अच्छे वॉच डॉग और या फिर मैं कहूँ एज अ गार्ड डॉग काफ़ी बेस्ट होते हैं। ये कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी देखते तो तुरंत ही अलर्ट हो जाते हैं, बार्किंग स्टार्ट कर देते हैं और अगर ख़तरा महसूस होने पर ये हमला भी कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि Golden retriever बार्क ही नहीं करेगा या फिर कुछ भी अलर्टनेस नहीं दिखाएगा, उसमें भी अलर्टनेस एंड बार्किंग की स्किल्स होती है। जैसे भी वो सस्पिशियस एक्टिविटी देखता है वो भी बार्क करता है, लेकिन इसमें मैं बेट बेस्टेस्ट या फिर बेटर कहूँ तो डोबरमैन रहेगा। और इनमें से अगर आपने सिलेक्ट भी कर लिया तो मैं कुछ चीज़ें ज़रूर बताना चाहूँगा आपको कि जो आपको ध्यान रखनी होगी। इन दोनों डॉग ब्रीड में से अगर आप कोई भी एडॉप्ट करें तो उससे पहले ध्यान रखिए कि उसके घर में यानी आपके घर में उसके लिए फ्रीली मूवेबल स्पेस हो, यानी कि एकदम स्मॉल साइज़ का होम ना हो। साथ साथ ये भी ध्यान रख लीजिए कि आपको मनी पहले से सेव करके रखनी है, क्योंकि मनी बहुत चीज़ों में काम आती है। आगे डॉग की कई सारे खर्चे होते हैं, मैं वो भी बताऊंगा, उसमें भी आपको मनी की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों मैं पॉइंट वाइज आपके सारे पॉइंट क्लियर करता हूँ। तो सबसे पहले आता है फर्स्ट टाइम ओनर के लिए कौन सा डॉग ब्रीड बेस्ट रहेगा। तो दोस्तों इन डॉग ब्रीड को लेने से पहले या फिर एडॉप्ट करने से पहले आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आप इन डॉग ब्रीड के बारे में ज़रूर से इंक्वायरी कर ले। यूट्यूब पे कई सारे वीडियोस मिल जाएंगे, मेरे चैनल पे भी आपको वीडियोस मिल जाएंगे, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे आपको थोड़ा रफ आइडिया आ जाएगा कि ये डॉग ब्रीड बेस्ट है। तो इस मामले में आपके लिए Golden retriever बेस्ट रहेगा। ये फर्स्ट टाइम ओनर्स के लिए काफ़ी अच्छे डॉग माने गए हैं और ये काफ़ी लॉयल भी अपने ओनर के प्रति काफ़ी बेस्ट रहते हैं। और अगर आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो, आपने डॉग एडॉप्ट कर चुके हो पहले, तो आप डोबरमैन के साथ भी जा सकते हैं। सेकंड आता है एग्रेसिवनेस, कि हमारे डॉग का बिहेवियर काफ़ी एग्रेसिव रहता है, वो अटैक करता है या फिर बार बार बाइट करता है। तो ये सब चीज़ें आप तभी देखी गई है जब अपने डॉग को आप सोशलाइज नहीं कराते, उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते, उनको ज़्यादा बांध के रखते हो। इन दोनों डॉग ब्रीड में ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है अगर आप ये सब चीज़ें करते हो। तो अगर आप अपने डॉग के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सकते हो या फिर उसको फ्रीली मूवेबल स्पेस में रखते हो तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा कि उनका मूड भी ठीक रहेगा और वो काफ़ी अच्छे एंड लॉयल बने रहेंगे आपके साथ। नेक्स्ट पॉइंट आता है, क्या हम इन्हें स्मॉल साइज़ के हाउस में रख सकते हैं?
तो दोस्तों इस मामले में आप इन डॉग ब्रीड को स्मॉल साइज़ के हाउस में रख नहीं सकते। अगर आपके पास मीडियम साइज़ का हाउस हो या फिर लार्ज साइज़ का हाउस हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन डॉग ब्रीड को फ्रीली मूवेबल स्पेस चाहिए होती है जिससे कि ये आराम से घर में रह सके या फिर एक जगह पर बैठ सके, और वो स्मॉल हाउस में पॉसिबल नहीं होता। इसलिए अगर आप इनको मीडियम साइज़ या लार्ज साइज़ के घर में रख सकते हो, अगर आपके घर के बाहर बैकयार्ड हो तो बहुत अच्छा है, ना हो तो आप इनको घर में भी रख सकते हो। लेकिन अगर आप इन्हें स्मॉल साइज़ के हाउस में रखते हो तो आपको प्रॉब्लम फेस ज़रूर करनी पड़ेगी। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आपका घर स्मॉल साइज़ का हो तो आप इन डॉग ब्रीड को एडॉप्ट ना करें, आप दूसरे डॉग ब्रीड के साथ जा सकते हो जो स्मॉल साइज़ के होते हैं। और जैसे मैंने बोला था कि मनी ज़रूर से सेव कीजिएगा, तो उसके कारण ये रहे आपकी इनकी जो वैक्सीनेशन आती है वो ज़रूर से करानी होगी, डीवॉर्मिंग होती है वो भी ज़रूर कराना होगा, और साथ साथ जो इनके ऊपर खर्चा आता है, जैसे कि कभी अगर ये फीवर हुआ डॉग को या फिर उनके लिए डॉग फूड लेना हो या टॉय लेना हो तो उनमें खर्च होते हैं पैसे। इसलिए आपको मनी सेव करना काफ़ी ज़रूरी होता है। और कई सारे लोग ये मिस्टेक करते कि डॉग एडॉप्ट करने के बाद समझ लो अगर आप इन दोनों में से एक डॉग ब्रीड एडॉप्ट कर लिए लेकिन उनकी वैक्सीनेशन नहीं कराते, डीवॉर्मिंग नहीं कराते, तो इसके कारण आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। वैक्सीनेशन एंड डीवॉर्मिंग के कारण आपके डॉग की 90% ऑफ लाइफ सेविंग हो जाती है। इसलिए आप इनकी डीवॉर्मिंग एंड वैक्सीनेशन ज़रूर कराएं, इसके कारण आपके डॉग को आगे चल के कोई डिजीज़ भी नहीं होगी। नेक्स्ट पॉइंट आता है शेडिंग के मामले में, कौन सा डॉग ब्रीड की शेडिंग ज़्यादा होती है। तो इस मामले में Golden retriever की शेडिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। आपको इनकी कॉम ज़रूर से करनी होगी दिन में एक दो बार, जिससे कि इनके बाल अच्छे रहे, और साथ साथ इनकी जो शेडिंग होती है वो साल भर होती है। तो अगर आप चाहते कि ऐसी डॉग ब्रीड चाहते हो जो कम शेडिंग वाली हो तो आप डॉबरमैन के साथ जा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है एक्सरसाइज एंड ट्रेनिंग। इन दोनों डॉग ब्रीड में से कौन से डॉग ब्रीड को ज़्यादा एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है, कौन से डॉग ब्रीड को ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। ऐसे तो दोनों ही डॉग ब्रीड को ट्रेनिंग एंड एक्सरसाइज की ज़रूरत होती है, लेकिन डॉबरमैन को थोड़ी सी ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है। दोनों ही डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, स्मार्ट होते हैं, तो जो भी आप इन्हें ट्रिक्स सिखाते हो वो काफ़ी जल्दी सीख लेते हैं। इसलिए इन दोनों डॉग ब्रीड की ट्रेनिंग में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। अब आता है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज के मामले में दोनों ही डॉग ब्रीड को आप ज़रूर से दिन में वॉकिंग पे ज़रूर ले जाए या फिर आप रनिंग के लिए ले जा सकते हैं इन दोनों डॉग ब्रीड को। और इन सबसे ये होगा कि आपका डॉग अगर मोटा हो तो आप जैसे ही वॉकिंग पे ले जाते हो या फिर रनिंग के लिए ले जाते हो आपके साथ, तो इसके कारण उसका वेट भी लॉस होगा। अगर आपका डॉग ब्रीड खाना नहीं खाता होगा तो घर आके वो खाना भी खाएगा, क्योंकि वॉकिंग करने से डॉग ब्रीड को थोड़ी भूख भी लगती है। साथ साथ उसकी हेल्थ भी काफ़ी अच्छी बनी रहेगी, वो फिट एंड फाइन रहेगा। और अगर आपके घर में कोई और पेट्स है या फिर आपके घर में कोई और डॉग है, उनके साथ अगर आप ये डॉग ब्रीड को रख सकते हैं तो इनमें से बेटर कौन सा रहेगा। तो इस मामले में आपको दोनों डॉग ब्रीड को सबसे पहले सोशलाइजेशन तो ज़रूर करानी होगी, क्योंकि ये लोग उनके ब्रीड के साथ जब तक सोशलाइज नहीं होंगे तब तक ये अच्छे से नहीं रहेंगे। इसलिए आपको उनके साथ सोशलाइज करना सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ऐसे तो दोनों ही डॉग ब्रीड रह सकते हैं दूसरे ब्रीड के साथ, लेकिन इस मामले में Golden retriever थोड़ा ज़्यादा अच्छा और बेनिफिशियल होगा। ये डॉग ब्रीड जल्दी से सोशलाइज हो जाते हैं, ये एक बेनिफिशियल पॉइंट है इसके लिए।
लेकिन अगर आप इन डॉग ब्रीड को बचपन से ही किसी और डॉग ब्रीड के साथ या फिर किसी और पेट के साथ रखते हो अच्छे से, तो ये डॉग ब्रीड आराम से रह सकते हैं, लेकिन सोशलाइजेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। अब बात कर लेते हैं हम इन डॉग ब्रीड की हाइट एंड वेट की। तो सबसे पहले बात करते हैं डोबरमैन की हाइट की, तो मेल में होती है 68 से 72 सेंटीमीटर तक और फीमेल में होती है 63 से 68 सेंटीमीटर तक। बात करें वेट की, तो मेल में होता है 40 से 45 केजी डोबरमैन का और फीमेल में होता है 32 से 35 केजी। और उसी जगह अगर हम बात करें Golden retriever के हाइट एंड वेट की, तो वेट होता है उनका मेल में 29 से 34 केजी तक और फीमेल में होता है 25 से 29 केजी। और अगर बात करें हाइट की, तो मेल में होती है 56 से 61 सेंटीमीटर और फीमेल में होती है 51 से 56 सेंटीमीटर। साथ साथ अगर बात कर लें लाइफ स्पेन की, तो Golden retriever की लाइफ स्पेन होती है 10 से लेकर 12 ईयर्स तक और उसी जगह अगर बात करें हम डोबरमैन की, तो उनकी होती है 10 से लेकर 13 ईयर्स तक। साथ साथ अगर आप अपने डॉग ब्रीड की अच्छे से केयर करो, अच्छे से उनके साथ टाइम स्पेंड करो, तो ये आपके लिए काफ़ी बेस्ट एंड लॉयल कंपेनियन रहेंगे। अगर बात करें फूड के मामले में कि इन डॉग ब्रीड को अगर फूड देना हो तो किस टाइप का दे सकते हैं हम, तो अगर आप चाहे तो जो डॉग फूड आता है वो ख़रीद ले सकते हैं और घर का जो रोटी या फिर दही होता है उनको मिक्स करके थोड़ा सा डॉग फूड डाल के अपने डॉग ब्रीड को दे सकते हैं, या फिर अगर आप बाहर का डॉग फूड ही देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। आप इन दोनों वे में अपने डॉग दे सकते हैं, दही छाछ वैसा सब आप अपने डॉग ब्रीड को दे सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो Dog vs dog की Doberman vs golden retriever. आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.